Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. कल के बाद आज क्लास लेक्चर नंबर टू इसका स्टार्ट करते हैं। लेक्चर नंबर थ्री होगा ये, क्योंकि कल तक हमने इसका सेकंड पार्ट कवर कर लिया था, जिसमें हमने लीनियर Differential Equation मतलब कि रैखिक अवकल समीकरण वाला पार्ट हमने इसमें कंप्लीट कर लिया था। तो देखिए, यस, हेलो, प्रॉपर। तो एक बार फिर से कल के क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, यहाँ पर देखिए x की पावर वन है और dy by D x है, तो किस तरीके से पहले इस इक्वेशन को देखिए, यदि आप इधर ले जाते हैं तो यहाँ पे dy by D x है, ये देखना है, तो ये x की पावर वन है, मतलब ये d x by d y के फॉर्म में बनेगा ये इक्वेशन। ये जो इक्वेशन है d, d x by d y के फॉर्म में बनेगा। तो इसको एक बार अरेंज करते हैं अपन लोग, फिर आगे बढ़ेंगे, आज की क्लास को और कंटिन्यू करेंगे। तो अपने पास यदि है वन प्लस वाई स्क्वायर तो है ही है भाई, हम्म, इसको यदि आप इधर ले जाएँगे तो ये माइनस आ जाएगा, तो इसको मैं लिख सकता हूँ e की पावर टेन इनवर्स वाई और ये माइनस का कितना हो जाएगा x, और ये पलट करके इधर गया है, ओके, तो ये माइनस हो गया तो वही आ जाएगा, no problem, d y by d x, okay. अब देखिए क्योंकि यहाँ पे x की पावर वन है तो हमको d x by d y की टर्म बनानी है, तो एक काम करिए इसको यहाँ पे ले जाइए, so one plus y square into d x by d y equal to minus x और प्लस ई की power tan inverse y, okay. So मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, one plus y square d y by d x plus x equals to e की power tan inverse y, okay, यहाँ पे d x by d y है। तो अब इसका डिवाइड कर दीजिए वन प्लस वाई स्क्वायर का, तो d x by d y plus one upon one plus y square into x, okay, और इक्वल्स टू ई की power tan inverse y divided by one plus y square. देखिए अब ये फॉर्म में बन चुका है d x by d y plus p x equal to q, और यही फॉर्म की हमारी डिमांड थी, d x by d y plus p x equal to q. तो यहाँ पे पी की वैल्यू ये हो गई है, क्यू की वैल्यू ये हो गई है। इसके आगे आपको ई की पावर पी डी वाई लगाना पड़ेगा, इंटीग्रेट करके I F निकालिए और एक्स का वैल्यू निकालिए, जिसमें सोल्यूशन होगा वो एक्स होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ये क्वेश्चन भी हो गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन।
ये देखिए क्या कह रहा है, अब मैं तो सीधी मेरी नज़र तो यहाँ पे जाती है, x की पावर वन y की power one d y by d x है, हम्म, और ये x का फंक्शन है, x का फंक्शन है मतलब ये पी वाई बनेगा, है ना। तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर को डिवाइड दे दीजिए, तो d by d x plus two x y, तो यहाँ पे y को अलग देखेंगे, y की पावर वन है तो two x into one upon x square, one plus x square बन गया पी, और यहाँ से ये नीचे आ गया तो वन प्लस एक्स स्क्वायर एक बार है तो दो बार वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो ई की पावर पी डी एक्स कर लीजिए। तो देखिए ई की पावर पी डी एक्स करने के लिए यहाँ पे वन प्लस एक्स स्क्वायर और ऊपर कितना है टू एक्स, नीचे दुकान ऊपर पकवान वाला फॉर्मेट लगा दीजिए, तो सिंपल हो जाएगा ये सॉल्व। और फिर इसके बाद आपके पास y आ जाएगा, तो y into I F equal to I F Q D x, so simple. But एक चीज़ देखिए यहाँ पे, <clears throat> यहाँ पे कह रहा है कि इसको हल कीजिए जहाँ y इक्वल टू जीरो है, x इक्वल टू वन है, मतलब ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन में आपको विशेष हल निकालना है। ओके, इस क्वेश्चन में आपको विशेष हल निकालना है। तो जब आप जनरल सोल्यूशन फाइंड कर लेंगे ये यहाँ पर, तो यहाँ पे आप रुकेंगे और यहाँ पर इन परिस्थितियों को आप पुट करेंगे। क्या क्वेश्चन है, कहा है कि y इक्वल टू जीरो है when x equal to one है, तो भैया x की वैल्यू वन डाल दो तो वन प्लस वन का स्क्वायर हो गया। Okay, equal to tan inverse x की जगह वन डाल दिया, जैसे ही डालोगे तो c की वैल्यू आ जाएगी पास, c की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास माइनस पाई बाई फोर, और ये जो c आया है वो c का काम, इस c का काम c को गायब करने में करो, तो c जो आया था यहाँ पे रख दिया माइनस पाई बाई फोर, तो ये कहलाता है विशेष हल। क्या कहलाता है ये? विशेष हल। आप देखिए इसमें विशेष हल में किसी भी प्रकार का आर्बिट्ररी कांस्टेंट नहीं आया है, इसमें स्वेच्छ नियतांक की वैल्यू कितनी होती है जीरो, स्वेच्छ नियतांक की संख्या कितनी होती है इसमें जीरो। हाँ, एक क्वेश्चन पूछा गया था अभी एग्जाम में कि स्वेच्छ नियतांक की संख्या कितनी होती है भाई, तो स्वेच्छ नियतांक की संख्या इसमें जीरो होती है। सो डन, ये क्वेश्चन भी कर लिया हमने, फुल मार्क्स आ गए हैं। अगला देखिए d by d x plus y cot x equal to, भाई फिर से y चमक गया देख लो। ओके, तो p y equal to q, और साथ में कह रहा है कि दिया गया है कि y इक्वल टू जीरो तथा x equal to pi by two, मतलब इतना दिया गया मतलब आपको विशेष हल निकलेगा। Okay, x equal to pi by two पर y की वैल्यू जीरो, तो पहले इसको सॉल्व कर लोगे आप पी वाई प्लस क्यू से, एंड फाइनली आप यहाँ पर सॉल्व करने के बाद इसको, ओके आप यहाँ पे आ जाइए सॉल्व करने के बाद, सो सी एक्स की वैल्यू पाई बाई टू रखिए, वाई की वैल्यू जीरो रख दीजिए, तो सी इक्वल टू कितना आ गया minus pi square by two, और जिस इक्वेशन से आपने सी निकाला है वहाँ पे जाके इसको पुट बैक कर दीजिए। So y sine x equal to two x square minus pi square by two, so this is your answer. Okay, तो क्वेश्चन की प्रोसेस वही है, ये आपको भी अगर ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस करने हैं तो फॉर्मेट देखिए, मेहनत पे उतना ज़्यादा आप लगाएंगे समय तो आप क्वालिटी क्वांटिटी एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे, फिर आपको क्वांटिटी क्वालिटी तो मिल जाएगी बट क्वांटिटी के लिए आपको तेज चलना पड़ेगा। ओके, कम बैक, देखिए यहाँ पे y दिख रहा है मेरे को और ये dy है। ओके, तो और यहाँ पे x भी है, भाई रुकना पड़ेगा थोड़ा सा। यहाँ पे देखिए यहाँ पे y भी है और यहाँ पे x भी है, बट ये dy इसके मल्टीप्लाई में है। ओके, ये इसके मल्टीप्लाई में है तो अपॉन में जाएगा, और x माइनस वाई स्क्वायर, तो एक काम करते हैं इसको इसको पहले अपन अरेंज कर लेते हैं, फिर समझ में आएगा कि ये वाकई में है क्या। Okay so y d x equal to इसको इस तरफ़ ले जाइए तो ये हो गया कितना वाई स्क्वायर माइनस एक्स और ये कितना हो गया डी वाई ओके अब देखिए, <clears throat> यदि मैं d y by d x करता हूँ तो देखो एक तो y का टर्म है बट y की पावर कितनी है?
D x upon d y.
टू है। तो मैंने आपको बताया था जिसमें Differential Equation होता है उसमें y की पावर एक के अलावा कुछ नहीं होनी चाहिए।
Yes sir.
और यहाँ पर केवल x की पावर एक है तो यहाँ पर dx by D Y की फॉर्मेट बनेगी। तो dx के नीचे dy को ले जाइए, ओके? और ये हो गया वाई स्क्वायर अपॉन में कितना हो गया?
Y
y और minus x hmm upon y.
upon y.
So d x by d y plus x है ना into One upon y, ओह बन गया देखिए इक्वल्स टू कितना y।
Upon y.
तो ये Differential Equation आपकी बन चुकी है, जो कि x के टर्म्स में differential equation. So d by d x plus p x plus q से तुलना कर लीजिए और इसको हल कर लीजिए। सो सिंपल, इसका आंसर आप निकाल सकते हैं। डन, क्वेश्चन नंबर 18 डन हो गया। <clears throat> अब आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 के बाद में क्वेश्चन नंबर 19। कह रहा है कि सत्यापित कीजिए कि ये फलन जो है जिसमें a और b क्या है, r मतलब रियल नंबर, वास्तविक संख्याएँ हैं, इसका हल है, इसका हल है। अरे भाई तो दो तरीके हैं, या तो इसके द्वारा, इस समीकरण के द्वारा इसको सेटिस्फाई करा दो, संतुष्ट करा दो कि तुम इसके हल हो। ओके, तो संतुष्ट कराने के लिए आपको क्या निकालना पड़ेगा, इसका द्वितीय डबल डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा।
Double
तो डबल डेरिवेटिव निकाल करके आप इसमें पुट कर दीजिए, एक आपके पास आंसर आ जाएगा। द्वितीय अवकलज निकाल करके पुट कर दीजिए, वो आ जाएगा। एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है, इसको दो बार अवकलन करो, तब तक अवकलन करते जाओ जबकि ये ये ना बन जाए, जबकि ये ये ना बन जाए।
ना
मतलब ये हल दिया है, हल को ही अवकलन कर करके कर करके कितने बार करना पड़ेगा, दो बार करना पड़ेगा, क्योंकि पावर यहाँ पे टू है। तो ये देखो मैंने यहाँ पे यही किया है, a cos x plus b sine x से पहले एक बार किया, फिर दूसरी बार किया तो माइनस साइन कॉमन ले लिया, तो a cos x plus b sine x बन गया और माइनस का वाई ये इससे आ गया। ओके, तो ये भी बढ़िया तरीका। दूसरा तरीका पुट करके देसी मेथड जिसको हम बोलता हूँ, है ना, वो भी कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 19 डन। ये देखो जी, question number d by d x equal to, कल पढ़ाया था मैंने आपको चर प्रतिस्थापन विधि, वही से आ चुका है। ये डी एक्स इधर जाएगा, खेल खत्म हो जाएगा क्वेश्चन का। D y is equal to x log x और क्या डी एक्स, यस, तो प्रथम गुणे द्वितीय लगा दीजिए, आई लेट लगा दीजिए, इनवर्स लॉगरिथमिक, तो लॉग एक्स बनेगा से फर्स्ट और ये बनेगा सेकंड, ठीक है ना।
प्रथम गुणा द्वितीय।
चलिए तो डन, इसको कर लीजिएगा, कुछ है नहीं बताने लायक इसमें। अगला क्वेश्चन देखिए, ओ हो देखो यार कितना लल्लू क्वेश्चन आया है, सिंपल देखते ही बन रहा है, d by d x plus p y equal to q. Okay, d by d x plus p यानी कि one upon x into y equals to q है भैया, एक्स स्क्वायर, खेल खत्म क्वेश्चन का, डन ना।
ये यस सर।
चलिए अगला क्वेश्चन, ओके शीट ही खत्म हो चुकी, देखिए यहाँ पे लीनियर का पार्ट आया है। एक क्वेश्चन इसमें होमोजीनियस का जो कल अपन ने छोड़ा था वो अपन होमोजीनियस यानी कि समघातीय अवकल समीकरण का एक क्वेश्चन अपन को बाकी है, वो अपन करवा देते हैं।
बहुत टफ क्वेश्चन था सर।
ओके देख लेते हैं, और कोई ना छोड़ा हो उसको एक बार फिर से विजिट कर लेते हैं।
यस, एक तो छठवां क्वेश्चन अपन ने छोड़ा था, देखिए सिक्स्थ क्वेश्चन अपन ने छोड़ा था, इसको भी करवा देता हूँ। तो पहले सिक्स्थ को ही क्यों ना करवा दिया जाए, चलिए सिक्स्थ क्वेश्चन को करवाते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है इसी पे देख ले। <clears throat> देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी वस्तु के बनाने की सीमांत लागत मूल्य सी डैश एक्स बराबर D C by D X. देखो भाई यहाँ तो हेल्प कर दी इसने कि सी डैश एक्स को आपके सामने जो है सी डैश एक्स को उसने लिख दिया कितना, D C by D X, but सवाल में जरूरी नहीं है। ये देखिए यहाँ पे सी डैश एक्स को जो है D C by D X आपके लिए लिख दिया है, बट जरूरी नहीं कि हर बार क्वेश्चन में आपको लिख करके दे, कई बार डायरेक्टली सी डैश एक्स दे दिया तो आपको समझना पड़ेगा भैया ये होता है D C by D X. अपने पास इक्वेशन मेनली ये दिया है, ये देखो ओके, तो D C by D X equal to two plus zero point five, D C by D X equals to two plus zero point one five, ये हमारे पास एक इक्वेशन दी हुई है। ओके, और हमें <clears throat> कह रहा है कि इस वस्तु के बनाने पर कुल लागत मूल्य सी एक्स ज्ञात करना है। बहुत बढ़िया, ये एक्स भी लगा है तो सी एक्स ज्ञात करना है। तो भाई सीधी सीधी बात है, ये चर प्रतिस्थापन दिख रहा है क्योंकि इस तरफ एक्स है, तो डी सी को अकेला छोड़ो, डी सी को, ओके, और डी सी यानी सी डैश एक्स को आपने अकेला छोड़ा और इंटीग्रेट कर दिया, तो यहाँ पे D C equals to two plus zero point one five और यहाँ पे क्या आ जाएगा बच्चों, डी एक्स आ जाएगा ना। इसको समाकलन कर दीजिए, ये कर दिया, ये कर दिया, तो सी एक्स का समाकलन क्या आएगा, सी। अब आप कहोगे सर ये एक्स में गुणे में क्या, नहीं ये गुणे में नहीं है बेटा, ये सी है, आएगा तो सी, मगर वो सी किसका फलन आएगा, एक्स का फलन आएगा ना। क्यों, क्यों आएगा एक्स का फलन, टू का इंटीग्रेशन कितना होगा बोलो, अरे टू एक्स होगा, और ये इसका कितना होगा, zero point one five x square upon two, तो ये एक्स का फलन आया ना, तो इसलिए इसको सी एक्स लिख दिया है, ठीक है, सी एक्स लिख दिया। क्यों लिख दिया, क्योंकि आपको ऊपर एक हेल्प दी हुई है, आप थोड़ा सा पहचान सको। तो ये सी एक्स है और ये आ गया अपने पास <clears throat> two x plus zero point one five x square upon two plus constant का नाम जो मन करे ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ऑलरेडी सी ले लिया है, इसलिए बेचारे ने सी नहीं लिया कि आप कंफ्यूज ना हो जाए दोनों सी में, इसने ए ले लिया है। अब क्या कंडीशन दी गई है कि सी जीरो बराबर हंड्रेड, मतलब जिस समय एक्स जीरो था, जिस समय एक्स क्या था, जीरो था, उस समय सी जीरो की वैल्यू हंड्रेड आई थी, उस समय सी जीरो हंड्रेड आया था। तो एक्स की वैल्यू जीरो डालो और सी जीरो की वैल्यू हंड्रेड डालो, तो यहाँ पे आपने एक्स की जगह क्या पुट किया, जीरो, और सी जीरो की जगह क्या पुट किया, हंड्रेड। तो यहाँ पे आएगा C zero equal to two into zero plus zero point five zero का स्क्वायर और प्लस ए, तो C zero equal to A, तो बोलो ए की वैल्यू कितनी आ गई, हंड्रेड आ गई। बस उठा करके पुट कर दो ये, ओके, जो ए की वैल्यू आई है ये उठा करके आप यहाँ पे पुट कर दीजिए, तो यहाँ पे वैल्यू आ गई अपने पास answer cost equal to two x plus Zero point five x square plus कितना? हंड्रेड। अब मालूम इसका फ़ायदा क्या है? आपसे कोई कहेगा कि बताइए कि अगर <clears throat> x equal to बीस आर्टिकल पर कॉस्ट क्या है, तो आपने x की ओरिजिनल कॉस्ट निकालना नहीं, तो आपको x equal to बीस की वैल्यू यहाँ रख देना, तो बीस पर भी आंसर आ जाएगा। तो ज़्यादा कुछ नहीं होता, इन क्वेश्चनों को पहचानो और उसी फॉर्मेट में लिख दिया करो, बस बिल्कुल सिंपल हुआ करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स हो चुका है, फाइव फोर्थ ओके थर्ड ये क्वेश्चन है अपने पास, पहला होमोजीनियस क्वेश्चन दिया गया है, इसको आराम से करेंगे अपन, लेकर के चलते हैं इसको ऑपरेशन थिएटर में। ओके तो देखिए अब हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं एक नई फॉर्म Differential Equation की। इसके पहले हम दो फॉर्म डिस्कस कर चुके हैं, दो तरीके के फॉर्मेट हम डिस्कस कर चुके हैं, कौन-कौन से, चर प्रतिस्थापन विधि और रेखीय अवकल समीकरण, ठीक है ना। और अब तीसरी फॉर्म हमारे पास आती है जिसका नाम है समघातीय अवकल समीकरण। तो हेडिंग बनाएंगे हम लोग समघातीय अवकल समीकरण। ओके, सम का मतलब समान, घातीय मतलब घात, समान घात वाला अवकल समीकरण, इसको इंग्लिश में बोलते हैं HOMOGENEOUS DIFFERENTIAL EQUATION। तो समघातीय अवकल समीकरण के मैं आपको कुछ फॉर्मेट दिखा देता हूं। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई फलन है f x comma y equal to, कैसा फलन दिया है देखिए यहाँ पे आपके सामने अवकल समीकरण दिया है a x square f x comma y, ये समघातीय फलन है। अभी मैंने अवकल समीकरण नहीं बनाया है, अभी फलन बना रहा हूँ। A x square plus two h x y plus b y square. देखो भैया यहाँ पर x की पावर देखो कितनी है, दो है। यहाँ पर x की पावर वन और y की पावर वन, तो इस पद की पावर कितनी हुई दो। h constant है तो कांस्टेंट की कोई पावर होती नहीं है, नंबर होता है ना, नंबर नंबर है ना, तो नंबर की कोई पावर होती नहीं, कांस्टेंट वेरिएबल होते नहीं, उसको गिना नहीं जाता है। और अगेन यहाँ पे पावर कितनी, दो, कितनी पावर हो गई दो, तो हर पद की पावर दो है, तो इसलिए ये एक समघातीय समीकरण है।
दो।
समघातीय, अब समघातीय अवकल समीकरण कैसा होगा, समघातीय अवकल समीकरण जो होगा वो इस प्रकार का होगा, डी वाई बाई डी एक्स, ऊपर भी एक फंक्शन रहेगा एक्स वाई का और नीचे भी एक फंक्शन रहेगा एक्स कॉमा वाई का, दोनों एक्स वाई फंक्शन रहेंगे और ऊपर की घात और नीचे की घात क्या होंगी, बराबर होंगी।
समीकरण।
जैसे एग्जांपल में लिख देता हूं, देखो भाई x square plus two x y और y square minus x y, ये आपके सामने फलन है। ओके, देखिए चेक करते हैं घात हर पद की, बोलिए इसकी घात कितनी, इसकी घात कितनी, इसकी घात, इसकी घात, तो भैया ये अपने पास कैसा फलन है, समघातीय।
दो। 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 समघातीय।
और ज़्यादा आपको परेशान करूंगा तो साइन एक्स अपॉन वाई Okay into x square. ये देखिए इस पद की घात देखिए कितनी है भाई, ये तो त्रिकोणमिति अनुपात है ना साइन एक्स अपॉन वाई, तो इसकी भी पावर वन और इसकी पावर वन, वन से वन कट गया, मतलब इस टर्म की पावर कितनी हो गई जीरो।
Yes sir. Zero.
बोले ऐसा नो, इसकी पावर जीरो बट इसकी पावर कितनी है टू है, तो अभी भी इसकी भी पावर टू, इसकी भी पावर टू और इसकी भी पावर टू, मतलब भैया क्या है ये समघातीय है।
Yes sir.
कैसा है ये?
समघात।
समघातीय है। समझ में आ गया ना, कोई दिक्कत नहीं?
सर वन से वन कटेगा तो वन होगा ना।
अरे यार वन से वन कटने का मतलब पावर इस तरीके से नहीं घटती बेटा, अपॉन में है पावर, तो x की पावर वन और y की पावर वन, समझ में आया? तो भाई x की पावर वन, y की पावर वन, x की पावर वन माइनस वन, मतलब x की पावर कितना हो गया जीरो, ठीक है ना, डिवीजन में है ना।
Zero yes sir.
और वैसे भी देख लो आप, अगर मान लो अंदर होगा x बटे x होता तो x से x cancel नहीं हो जाता, तो x थोड़ा ना बचता, कांस्टेंट बचता ना।
हो जाता। Yes sir.
हाँ, पावर को देखा करो, पावर की फीलिंग किया करो। तो ये अपने पास जो समीकरण रहेगा कैसा कहलाएगा, समघातीय।
समघाती।
और एक बेस्ट तरीका बताता हूँ समघाती को चेक करने का बच्चों, अगर कोई समीकरण आपको चेक करना है कि समघातीय है कि नहीं है, तो आपको इस वाले पार्ट को पकड़ना है, ये वाला पार्ट, ओके, इस वाले पार्ट को पकड़ना है।
नहीं।
इस वाले पार्ट को क्या बोलता हूँ, F, F one X Y upon F two X Y, ठीक है। जैसे इसी क्वेश्चन को उठा लेता हूँ जो अपन ने क्वेश्चन लिया है, उस, उससे मैं आपको चेक करवाता हूँ। देखिए जैसे ये क्वेश्चन है आपके पास में, तो सबसे पहले क्या करो, कोई भी क्वेश्चन देखो तो डी बाई डी एक्स अलग करो।
Yes.
क्या करो, D by D D x अलग करो, ओके। तो यहाँ पे अपने पास में थ्री एक्स स्क्वायर है, तो मैं क्या करूँगा, D by D x equal to three x y plus y square upon, upon three x square.
Three x.
ये है भाई साहब, ये आपके पास समीकरण बन गया है। अब यहाँ पर देख लो, वैसे <clears throat> नॉर्मली देखो तो इस पद की पावर कितनी है बेटा, दो, इस पद की पावर कितनी है, दो, तो इसकी भी डिग्री टू है, इसकी भी डिग्री टू है और इसकी भी डिग्री कितनी है, टू, तो मतलब ये समघाती है।
Yes sir. दो। टू।
नहीं तो दूसरा तरीका है, आप अपना फंक्शन उठाओ, x और y के पदों में जो आपका फंक्शन है वो कितना है, three x y plus y का square upon three x square, ये आपका फंक्शन है। x के प्लेस पे लैम्डा x रखो और y के प्लेस पे लैम्डा y रखो, देखो रख करके तो क्या हो जाएगा, थ्री और lambda x lambda y तो लैम्डा स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे कितना एक्स वाई और ये लैम्डा स्क्वायर, यहाँ पे कितना लैम्डा स्क्वायर वाई स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे, ओके, और नीचे आ जाएगा three lambda square x square.
Lambda lambda y. X y. Y square. Three lambda x square.
आप ऊपर नीचे से लैम्डा स्क्वायर कॉमन ले काट सकते हो, नहीं काट सकते?
Yes sir.
बिल्कुल काट दो, तो आपने लैम्डा स्क्वायर कॉमन ले लिया, यहाँ पर कुछ नहीं बचेगा, फंक्शन अपने आप आ जाएगा एफ एक्स कॉमा वाई जो था आ गया ना।
<clears throat> अगर लैम्डा नहीं बचता है, इसका मतलब दिया गया फलन क्या है? समघातीय अवकल समीकरण है। अब आइए समघातीय अवकल समीकरण को हल करने के दो तरीके हैं। देखिए, अगर आपका फलन डी बाई डी एक्स में लिखा हुआ है, आपका फलन किसमें लिखा है? D by D x, तो आपको उस समय y को गायब करना पड़ेगा सॉल्व करने के लिए, और y इक्वल टू क्या मान के चलना पड़ेगा बेटा? We x. और अगर आपका फलन dx by D Y में लिखा हुआ है तो आपको x को y का फलन मानना पड़ेगा और x इक्वल टू कितना मानना पड़ेगा? V y, x equal to v y. यहाँ ये मानते हैं कि y x पर निर्भर है तो y बराबर we x, और यहाँ x y पर निर्भर है तो x बराबर <clears throat> वी वाई, ठीक है ना।
Yes sir.
चलिए, तो अभी जैसे ये क्वेश्चन है three x square d y equal to three x y plus y square, इसी को लेकर के हम सॉल्व करते हैं। चलिए देखिए, तो इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। हम क्या करेंगे, आपको ये तो पता चल गया कि समघातीय है, तो हम सबसे पहले d y by d x बना लेते हैं। तो d y by d x equals to देखिए three x y plus y square upon three x square. अब आप यदि कहेंगे कि सर यहाँ पर आपने d x by d y क्यों नहीं बनाया है, देखो बना सकते हो मगर दिक्कतें आपकी बढ़ेंगी। अगर आप d x by d y बनाओगे तो ये जो आपका ये वाला पद है ये बड़ा हो जाएगा नीचे, हाँ है ना, तो नीचे का पद बड़ा होना मतलब खतरे की घंटी, समझ गए ना।
Yes sir. Yes sir.
नीचे का पद बड़ा होगा तो डिस्ट्रीब्यूट भी नहीं कर पाओगे, बांट भी नहीं पाओगे, है ना।
Yes.
तो इसलिए इसको मत रखिए आप उस तरीके से। अब क्या पुट करता हूँ मैं यहाँ पे, देखिए अब आपको पुट करता हूँ y equal to v x, y equal to V x.
B X.
और भविष्य के लिए तैयारी कर लें क्योंकि v नया मेहमान है, तो v को गायब करने के लिए y इसकी वैल्यू y अपॉन x।
Y upon X. X.
चलिए पुट करते हैं, तो d बाई डी एक्स और y की value v x equals to three into y into कितना हो गया <clears throat> we x, y की जगह क्या पुट करना है we x, तो यहाँ पे थ्री इंटू एक्स आना था, और y की जगह पे कितना we x, और y का स्क्वायर यानी कि v square x square, और नीचे है थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है।
Yes sir. V X. V square X square upon X square.
ये x है, ये x है, यानी एक्स स्क्वायर, ये भी एक्स स्क्वायर और ये भी x स्क्वायर।
X square.
कॉमन लेके मैं इसको क्या कर सकता हूँ, कैंसिल।
Cancel.
तो ये बन गया मेरे पास three plus v square, three v okay plus v square upon कितना थ्री, और ये इसको हल कर दीजिए तो we x दोनों फलन है, तो प्रथम फलन गुणे द्वितीय का अवकल गुणांक प्लस द्वितीय फलन गुणे प्रथम का अवकल गुणांक।
Three three. प्रथम का कुल गुणा।
क्लियर हो गया?
Yes sir.
<clears throat> यस। तो अब देखिए थ्री को डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, क्योंकि थ्री तो कांस्टेंट है ना भाई, तो थ्री को डिस्ट्रीब्यूट यदि कर दूंगा तो मेरे पास ऊपर बचा है v plus x d v by d x equals to, भाई थ्री वी में थ्री का डिवाइड किया कितना बचा, v बचा, और v square upon three, v square upon three.
Yes sir. V V square upon three.
मजे की बात है, v से v क्या हो गया, कैंसिल, है ना?
Yes sir.
होगा ना? भाई Three we upon three था, वी से भी कैंसिल हो गया, इसलिए देखिए इसको पलट देते तो इस डिस्ट्रीब्यूशन का आपको फ़ायदा नहीं मिलता, इसलिए इसका फ़ायदा है नीचे बस छोटे वाला टर्म नीचे रखिए।
Yes sir. Cancel. नहीं मिलता।
तो अब देखिए यदि आप इसको हल करेंगे तो अब ये वेरिएबल सेपरेबल यानी चर प्रतिस्थापन विधि बनने वाली है बड़े तरीके से। तो देखिए यहाँ पे आ चुका है x d v by d x equal to v square upon कितना? थ्री।
थ्री।
ओके, तो डी एक्स और डी वी ऊपर ही काम करते हैं, तो भैया यहाँ से डी एक्स को ऊपर ले जाओ तो एक्स को कहाँ लाना पड़ेगा?
नीचे।
नीचे, और यहाँ पे डी वी है तो we square को कहाँ लाना पड़ेगा? नीचे।
नीचे।
थ्री का जुगाड़ कहीं लगा दो, थ्री को यहाँ पर आप रख सकते हो वन अपॉन थ्री बना करके, बोलो ठीक है ना।
Yes sir.
चलिए अब समाकल समाकलन कर लीजिए इसका, ये समाकलन कर लीजिए और प्लस क्या लगा दीजिए? सी।
Three.
Okay, चलो अब इसको फ्रेश पेज पे ले चलते हैं। ओके, तो यहाँ तक हम पहुँच चुके थे। अब d v by d square मतलब v की पावर माइनस टू और यहाँ पर हो गया डी वी। ओके, v की power minus two d v equal to one upon three बाहर आ जाएगा और डी एक्स अपॉन एक्स यानी कि one upon x d x ये हो जाएगा log of x plus कितना?
One upon log x plus c
सी। चलिए इसको सॉल्व करेंगे तो minus two plus one upon minus two plus one equal to one upon three log of x plus कितना?
minus two plus one upon minus two plus one
सी। तो v की पावर हो जाएगा माइनस वन अपॉन कितना?
minus
माइनस वन, है ना, जिसको मैं लिख सकता हूँ माइनस वन अपॉन we और one upon three log of x plus कितना?
yes sir.
सी। वी की वैल्यू डाल देंगे यहाँ पे तो वन अपॉन we हो जाएगा, मतलब minus one upon v equal to one upon three log of x plus c.
V
देखिए आप जानते हैं कि y equal to कितना था?
y upon x.
We x था, तो v equal to कितना है? Y upon x, तो यहाँ पलट देंगे तो हो जाएगा x upon y आएगा ना, तो minus x upon y equal to one upon three log of x plus c.
Y upon x. Yes sir.
बस यही आपका हल है, यही आपका सोल्यूशन है, इतना छोड़ करके आ जाइए, इस तरीके से आपका हल हो जाएगा, ठीक है ना। तो minus x upon y is equal to one upon three log x plus c. एक मिनट, हाँ, यहाँ पर थोड़ी सी गलती करी है, देखिए यहाँ पे x नहीं लिखा है क्वेश्चन ने, क्योंकि भाई x को तो काटने का कहीं फंडा पैदा ही नहीं हो रहा है, तो x कहाँ जाएगा, यहीं तो रहेगा, है ना। देखिए माइनस वन अपॉन थ्री था ना, माइनस वन अपॉन we, तो v की वैल्यू तो भाई वाई बाई एक्स है, इसलिए ये यहाँ पर ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना।
Yes sir.
इसको सुधार लीजिएगा, मिसप्रिंट हो गई है। क्लियर, डन, यस, तो ये आंसर हो जाएगा इसका।
Yes sir.
तो इस तरीके से हमारी यहाँ पे परीक्षा बोध पूरी फिनिश होती है। तो परीक्षा बोध के एक एक क्वेश्चन कल जो ड्यू था हमने इसको कर लिया। अब आपको करना क्या है कि परीक्षा बोध पूरी पूरी लगानी है नंबर वन पे। Then इसके बाद इसके जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, है ना, ऑब्जेक्टिव में भी अच्छी तैयारी हो जाती है, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जल्दी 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 जितना जल्दी हो सके स्पीड बना करके आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसके सॉल्व करने हैं। ओके, यहाँ तक।
और जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में दिक्कत आएगी आप लोग हमसे पूछेंगे, डिस्कस करेंगे। और इसके बाद दूसरे नंबर पे हम स्टार्ट करेंगे परीक्षा अध्ययन। ओके, तो परीक्षा बोध, परीक्षा अध्ययन और उसके बाद स्टार्ट करेंगे प्रश्न बैंक, ठीक है ना, फिर परीक्षा लोक, इन सबसे हमारी तैयारी परफेक्ट हो जाएगी। फिर जो बचा रहेगा उसको हम एनसीईआरटी में देखेंगे। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone.